फिन्लेंड ने रूस को सीधी चुनोती दिये फिन्लेंड के विदेश मंत्री ने कहा रूसी हमले कहा असर नहीं नेटो में शामिल होंगे हम फिन्लेंड के विदेश मंत्री रूस ने नेटो में शामिल ना होने की धमकी दिये ये अपने आप में एक बड़ी चुनोती है रू रहे हैं उन पर भी गौर करना जरूरी है कि क्या वार अब ओन हो चुका है और अगला टागेट अब फिल्लेंड होगा क्या यूकरेन के बाद फिल्लेंड और स्विडिन रूस के टागेट पर होंगे छोटे यूरोपिये देशों के लिए नैटों में शामल होना क्या मजबू लेगा और फिल्लेंड और स्विडिन पर हमला करने की फिर से सोच रहा है क्या रूस यूकरेन पर क्यूंकि अब पूरे तरीके से कब्जा नहीं हो पाया है और यह पूरी जंग रूस और पश्शिम की थी या पुतिन की नीजी लडाई है संजय सोई सर अब फिल्लेंड और स्विडिन बताया जा रहा है कि रूस का अगला टागेट है क्यूंकि यह दोनों ही छोटे देश हैं लेकिन आप नाटो का मेंबर बनना चाह रहे हैं पुतिन चेताब नहीं तो दे रहे हैं लेकिन यह मानने को तयार नहीं है कहीं इन पर हमला करके कोई बड़ी भूल यूक सब्सक्राइब करना चाह रहे हैं और युक्रेण ने भी खाली यहीं बोला था कि मैं नेटो जोइन करना चाह रहा हूं तो क्या रश्या जिस परकार से उक्रेण पर हमला किया क्या वहीं हमला फिन लेंड पे करेगा यह बहुत बड़ा सवाल है जो अभी मुझे लगता नि युक्रेण का तो फिल्लैंड और स्वीडन पर कैसे हमले की सोच रहे हैं बिल्कुल यहीं पर एक अमेरिका जो बहुत बड़ी मैं करूं स्ट्रेजिक विन हो रही है अमेरिका की रूस को बढ़त मिल रही है यूक्रेण में और दूसरा की एक अमेरिकन स्पिर साइकोसिस कर कर रहे हैं कि आप अगर नहीं रुक्रेण के साथ डर का माहल बनाया जा रहा है लेकिन फिल्लैंड कम से कम इसवाइन नजर आ रहा है कि वो नैटो जॉइन करेगा ही करेगा बातस्वत की एक और बड़ी खुबर की कर लेंगे पुतन से मिलने के बाद ऑस्ट्रेलियाई चा काल नहमर ने ये बड़ी बात कही है तनाव के महौल में हुई मेरी और पुतिन की बात नहमर ने कहा मौस्कों में पुतिन से मिले ऑस्ट्रेलिया के चांसलर काल नहमर युद्ध शुरू होने के बाद पुतिन से मिलने वाले किसी यॉरपीय देश के पहले राश्ट और क्या कुछ कहा है मुलाकात के बाद क्या कुछ कहा मुगालते में हैं पुतिन रूस युकरेन युद्ध को लेकर अपने ही तरकों में खोए हुए हैं पुतिन ये कहा है और पुतिन को लगता है कि वो युकरेन से युद्ध जीत रहे हैं मैंने बूचा में जो कुछ देख उसके बारे में पुतिन को बताया था ये चांसलर का कहना है पुतिन ने मुझसे एक साथ दो तरह की बाते की एक तरफ कहा कि वो किसी भी अंतराश्टिय जांच के लिए तयार है और दूसरी तरफ पुतिन ने कहा कि उन्हें पश्मी वर्ल्ड का भरोसा नहीं है मेरी और पु पुरा पश्चिमी देश और यूरोपियन कंट्री अमेरिका पुतिन के खिलाफ है तो ऑस्ट्रिया देखता है कि ये टेंशन में है पुतिन और पुतिन कभी भी विश्वास नहीं करता यूरोप के उपर नाटो देशों के विए उसको भूच्चा के बारे में बताने पर कर सकती है और उसकी जांच करने दीजिए लेकिन मेरे को कोई फरक्त नहीं पड़ता ये पुतिन का कहना है पुतिन अपनी बात प्याड़े हुए है उनका जो एम है उसको अचीव करेंगा पुतिन का जो स्टैंडर्स मैं आपसे सरी एक क्वेश्चन करना चाह रहा था ऐसा नहीं है कि कोई स्टैंडर्स में रहना पड़ेगा ऐसा नहीं है ये जो परवाह देश की सोमवार से शुक्रवार रात दस बजे टीवी नाइन भारत वर्ष पर